नमस्कार दोस्तों, विनाश काले विपरीत बुद्धि। पिछले दो तीन सालों से कपिल शर्मा शो कई बार बंद हुआ और कई बार शुरू हुआ, लेकिन जितने दिन भी टेलीकास्ट होता है कभी भी वैसी टीआरपी नहीं बटोर पाता जैसी पहले बटोरता था। एक तो टीआरपी नहीं आ रही, ऊपर से कपिल शर्मा और इसके जो मेकर्स हैं उनका घमंड कम होने का नाम नहीं ले रहा। शो में अब जो है वही लोग अपनी फिल्म, किताब या सॉन्ग्स का प्रमोशन करने आते हैं जिन्हें कपिल शर्मा खुद अलाउ करता है, और ये कभी भी छोटे कलाकारों को यहाँ पर नहीं बुलाता। छोटे या नए कलाकार तभी आएंगे जब कोई बड़ा कलाकार शो में आने को तैयार नहीं होता। अभी एक फिल्म आई थी किसी का भांड किसी की नचनिया, इसमें Bhumika Chawla Ne Bollywood में काफ़ी लंबे समय के बाद में कमबैक किया। भूमिका के साथ में वेंकटेश भी इसके जोड़ीदार के रोल में था। पूरी टीम फिल्म के प्रमोशन करने के लिए कपिल शर्मा शो में आई, लेकिन ना तो भूमिका को और ना ही वेंकटेश को शो में आने के लिए इनवाइट किया गया। बुलाना तो दूर की बात है, इनवाइट करना तो दूर की बात है, उन्हें तो बताया तक नहीं गया कि वो जो है शो में जा रहे हैं। खुद भूमिका ने इस बारे में एक इंटरव्यू के दौरान बताया। दरअसल भूमिका और वेंकटेश को हिंदी बेल्ट में बहुत ज़्यादा सक्सेस नहीं मिली तो जो है शो ने उन्हें इग्नोर मार दिया। वैसे दद्दू जो है आजकल चालाकी में पैर दे रहा था, लेकिन फिल्म एक ही हफ्ते में टाएं टाएं फिस हो गई है। पहले तीन दिन का कलेक्शन बढ़ चढ़कर बताया गया, फेक कलेक्शन बताया गया, लेकिन मंडे से फिल्म की कमाई तीन से चार करोड़ तक अटक गई है। बुधवार के बाद से तो फिल्म ने जो है दो दो तीन तीन करोड़ का ही कलेक्शन किया है। फिल्म ने एक हफ्ते में सिर्फ पैंतालीस करोड़ का कलेक्शन किया है, जबकि बताया जा रहा है सत्तासी करोड़। सत्तासी करोड़ भी बताओ, लेकिन फिल्म तो वैसे भी फ्लॉप हो चुकी है। दुनिया भर के चिल्लर एक्टर को फिल्म में भर लिया और सोच रहा था कि अवतार का रिकॉर्ड तोड़ देगा। खैर, भूमिका ने बॉलीवुड के बारे में एक और खुलासा किया है। भूमिका ने बताया कि उसे बाजीराव मस्तानी के लिए लीड एक्ट्रेस के तौर पर फाइनल कर लिया गया था। भूमिका ने यह भी बताया कि उसने स्क्रीन टेस्ट पास किया, शुरुआती स्टेज में जो फोटोशूट होते हैं वो भी हो चुके थे, लेकिन उसे रातों रात फिल्म से बिना बताए बाहर कर दिया। यही हुआ था इसके साथ में जब we met के दौरान। जब we met में शाहिद कपूर और करीना खान थे, लेकिन शुरू में इस फिल्म के अंदर डायरेक्टर जो है सनी देओल को लेना चाहता था। सनी देओल ने कहा कि इस रोल में जो है मैं कंफर्ट नहीं लगूंगा, तुम बॉबी देओल को साइन कर लो। फिल्म में इसके बाद बॉबी देओल की एंट्री हो जाती है। बॉबी को कास्ट किया तो भूमिका को कास्ट करने के बाद साइनिंग अमाउंट देने के लिए भी बिल्कुल पूरी तरह से तैयार था, लेकिन बावजूद इसके भूमिका को बाहर कर दिया। भूमिका की जगह एंट्री होती है करीना खान, तैमूर वाली की।
करीना खान पर उस समय शाहिद के रॉकेट का भूत सवार था, तो उसने जो है बॉबी देओल को आउट कराया और शाहिद कपूर को कोपचे में ले लिया। लेकिन इसी फिल्म के दौरान यानी फिल्म के रिलीज होने तक करीना ने शाहिद को अपनी नाव से उतार दिया और खुद सैफ अली खान के चंद्रयान पर बैठने को चक्कर काटने लगी। तो अब इसी फिल्म का जिक्र भूमिका ने किया है। ये रातों रात फिल्मों से एक्ट्रेस को क्यों निकाला जाता है, कैसे बिना स्क्रीन टेस्ट दिए कोई दूसरी एक्ट्रेस फिल्म में अचानक से कास्ट कर ली जाती है, इस पर मैंने जो है एक वीडियो बनाई थी, फुल लेंथ वीडियो, लेकिन उसे जो है काफ़ी समय बीत चुका है। इस पर फिर से अगर वीडियो देखनी है तो कमेंट करना। खैर अभी जो है इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलता हूँ एक और वीडियो में। और हाँ, दूसरे चैनल पर इल्यूमिनाती पार्ट थ्री आ चुका है, जिसने नहीं देखा है जाके वीडियो देख लीजिए। अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, जय राम जी की।